हाई वेल्कम बैक तो मैं यूटीब चैनल मेरा नाम है शुविन और आज मैं आपको बताने वाला हूं अपनी मिनी कूपर के बारे में रिव्यू देने वाला हूं बहुत लोगों ने बहुत बारी कमेंट कर दिया ग्लैंजा की वीडियो देखकर मेरी कि आप अपनी मिनी है जो मैं 6 साल से यूज कर रहा हूं 2016 में हमने यह मिनी कूपर खरीदी और बिल्कुल भी वैल्यू फर मनी यह गाड़ी नहीं है तो अगर आप यह आगे वीडियो देखना चाते हैं और वैल्यू पर्चेस करना चाते हैं तो यह बिल्कुल भी आपके लिए काम की वीडियो और चीज़े बताता हूं तो यह हमारी मिनी कूपर है इसको फाइव डोर कहते हैं क्योंकि इसके अंदर पांच दर्वाजे हैं दो दो दोनो साइड और डिगी को भी एक दर्वाजा मानते तो इसको फाइव डोर कहते हैं और यह डीजल वेरियंट है और 1500cc का इसके अंदर हैं आप देख सकते हो पूरी ब्लाक रूफ है फुल दो कलर में हैं और इस पे आगे दो स्ट्राइब्स भी बनी हुई है इसको अल अट्रैक्टिव लुक देने का यह और इंज कलर की मिनी कूपर है तो यह बहुत पॉपिलर है और बहुत जादा लोग इसको प्रेफर करते इसमें फाइव डोर की है और प्रॉपरली बहुत सही गाड़ी है 270 एनम टॉक देती है 1750 आरपीम पर और हमने जो अलॉइ वील्स और यह सब ले रखें तो बेसिक अगर मैं आपको इस गाड़ी की कॉस्टिंग बताता हूं तो बेसिक प्राइस अगर देखोगे तो अप्र यह 42-43 लाक रोपीज की है और इसके उपर हमने कुछ मॉड्स करवा रखे हैं और मून रूफ जिसको भी कह सकते हो आप और इसके साथ अलॉइस जो है वो बिलकुल मैच मैचिंग है प्लस कुछ कुछ हमने JCW के जॉन कूपर वर्क्स के हमने मॉडिफिकेशन इस गाड़ी म और क्या चीज़े मिनको बहुत अच्छी लगती है ग्लैंजा की जब मैंने वीडियो बनाई थी अगर आपने वह नहीं देखी है तो वह भी देख सकते हो टॉप लेट साइड में मैं लिंक दे दूँगा वहां से आपको अच्छा इडिया लग जाएगा ग्लैंजा के बार चीज़े इसके अंदर value for money है नहीं है यह एंटर करते हुए आप ऐसे देख सकते हो ऐसे एंटर करते हैं और एंटर करने के बाद यह आपको में कंचोल और में लुक दिखता है तो यह मिनी कूपर की ब्रैंडिंग हो रखी है यहां पर और अगर आप स्टेरिंग देखोगे तो गाड़ी को on करना होता है तो बहुत सही इसके बिलकुल पाइलेट और फ्लाइट की तरे बिलकुल सिस्टम दे रखे हैं यहां पर हलका ब्रेकिंग सिस्टम में हमारे हलका सा दिक्कत आ रही थी तो यह हमको भी सर्विस के लिए दिखानी है तो कोई भी आपको कुछ भ बने हुए एक सब्सक्राइब दिखाता हूं अगर आप ऐसे दिखते हो तो आपको यहां पर दिखेगा कि किस तरह के यहां पर बटन है और काफी कूल बटन होते हैं संरूफ उपन करने के लिए आप बटन दबा सकते हो इधर अगर दिखोगे तो हमारी संरूफ पीछे की पीछे करने हैं तो इसको और दबा के रखोगे तो यह फुल पीछे हो जाती है जिससे की संरूफ यहां पर फुल खुल जाए इसी के साथ ही अगर देखें तो गाड़ी आपको ब्रेक पेपर रखकर यह बटन स्टार्ट का दबाना होता है और गाड़ी आपका सिस्टम है स हर्मान का सिस्टम लगा हुए है आपके प्रॉक्सिमेटली फौर स्पीकर और दो ट्वीट्र है यह आपके दो ट्वीटर्स है अगर आप इदर देख सकते हो और फाइव स्पीकर लगे हुए इसके अंदर चारो दर्वाजे में एक और एक मेजर स्पीकर यहां पर दे रख करते हैं लेकिन हमने माक्सिमम इसको 220 तक ही लेकर गए है मेली हाइवे पर और मैं हलका सब्सक्राइब कर देता हूं यह आपका यहां पर देख सकते हैं कितना इंक्रीज है अभी दो लेवल के फ्यूल है फुल नहीं है हमारा फ्यूल इस गाड़ी में और इसके लावा रेड बेल्ट मैंने अभी लगाने रखी है यह इनका आर्पीम का मीटर है जितना वी तेज चलती है अगर आप देखोगे अगर आप लेकिन तब भी इंटरफेस सही है हमको इस गाड़ी में अगर देखोगे अक्चली यह इशू आता है और में को यह लगता है कि इसके अंदर अगर यहां पर अंडर्ड आटो होता तो बेनेफेशल रहता और अंडर्ड आटो नहीं है क्योंकि 2016 की गाड़ी है इस वज़े से प्लस इसके अंदर अगर देखें तो यू आ बहुत अच्छा है कंफर्टबल है कोई प्रॉब्लम नहीं आती है और इसके लावा दो तीन चीजे और अगर यहां पर अंडर्ड करें तो रेडियो और जितनी भी चीजे हैं रिलेटेट टू साउंड बहुत ही परफेक्ट है चलने में गाड़ी बहुत सुपर्ब है बहुत सही चलती है अगर हम देखें तो 0-200 यह आपकी 8.9 सेकंड में हो जाती है और नॉमल मोड में अगर देखेंगे तो 8 सेकंड के अंदर आपकी 0-200 हो जाती है तो चलिए basic में आपको बताता हूं कैसे इसके gear system काम करता है तो लेफ्ट हेट करते ही यह स्पोर्ट पर चली जाती है तो यह एक चीज रहती है जो बहुत ही लाइटि लाइटिंग नश्दक हो फिर लाइटिंग दीदो रहती है, I mean Lightning काफी बड़िया रहती है इस गाड़ी के अंदर, so गाड़ी का overall experience is 5 साल के अंदर हम बहुत enjoy, 6 साल के अंदर हम बहुत enjoy कर रहे हैं, बहुत ही जादा बड़ी है turner है, it's like कि आप जो कोई भी बड़ी से बड़ी गाड़ी में अगर आप देखोगे feel बिल्तो वही एकदम feel आती है, जैसे बड़ी चीज हो जाएगी comparison करना, लेकिन Lamborghini को भी जो लोग जितना देखते होंगे, उतना ही इसी को देखते हैं, या फिर Ferrari को देखते होंगे, उतना ही इसी को देखते हैं बिल्कुल same feels है, पर सस्ते में मिल जाती है, वो 3 करोड की, 4 करोड की आती है, यह आप भी 40-50 लाख में आजाती है हम लोग को काफी शौक था, इस वज़े से हमने ली और में ली purchase decision, एक और जीज़ मैं आपको बताऊँ तो हम लोग youngsters थे, भाई और मेरी दोनों की शादी हुई थी, मेरी तो शादी नहीं हुई थी हमारा इक पत्या decision इसलिए भी हमने ली थी, क्योंकि शादी के बाद आप काफी orient हो जाते हो, यह सोचने के लिए कि और kids के around, आप लोग अपनी life के बारे में सोचने लग जाते हो, इस वज़े से ऐसे decisions नहीं लेते हो, और शादी के पहले आप easily यह ले पाते हो, क्योंकि उसके बाद शादी के बाद आप यही सोचते हो, कि ऐसा decision लेना चाहिए है, जो यार सब family के लिए सही रहे है, शादी क और actually हमने बहुत फाइदा उठा है, इसका बहुत मस्ती करी है, बहुत इंजॉएगी है इस गाड़ी के साथ, इसकी की बात करें, तो यह छे साल पोराडी कार की है, और कार की इस तरह लगती है, अनलॉक बटन, और यह लॉक बटन, और यह बूट कोलने का बटन, और simply हमने मिनी कूपर का एक यह भी मिलता है हमको, इसके साथ दो कार कीज मिलती है, आपको मिनी पीछे लिखा हुए, ब्रैंडिंग हो रखिये, कहीं BMW का लोगो नहीं है, क्योंकि यह BMW की अक्चिल कार है, लेकिन BMW का कहीं पर भी लोगो नहीं आता है, इसके अंदर, और round तरीके की इ है, तो इस प्रिटी डीसेंट सही है, यहां से अगर देखो, तो अगर आप चाबी निकालना चाते हो, तो यहां से चाबी निकाल भी सकते हो इस तरह, और इसको यूज कर सकते हो, गाड़ी खोनने के लिए या बंद करने के लिए, तो वो एक चीज रहती है, तो यह इसकी क सब्सक्राइब आपको दिखाने के बारे में आगे बढ़ता हूं और और चीज आपको दिखाता हो इस गाड़ी के बारे में तो गाड़ी अभी ऑन है जैसे बैक सीट एरिया दिखांग तो बैक साइड में बहुत ही कम जगा है इसके अंदर गाड़ी में बहुत कम जगा मिलती है सिर्फ दो बंदे और अक्चली बच्चे ही बैठ सकते हैं बड़े भी बैठते हैं लेकिन इतना ज्यादा कंफिटेबल नहीं रहता है लेक स्पेस की काफी इशू आ जाता है अगर आप इधर देखोगे तो यहा n लाइटिंग पूरी इधर भी है बैकड़ॉर्स के अंदर भी है और इहां पर श्पीक क्पाइफ लगया हुए और यहां पर स्पीकन लगे हुए ट्वेइट फीनग लोगया है तो इस वाट बहुत प्रीमिंग भी लगया हूए तो उससी आपसे सांद बहुत प्रीमियम गया है और सीट अगर आप देखोगे तो सीट आपको मैनुली अडेस करनी पड़ती है अागे पीछे जैसे भी है चीछो टू प्नी जब बादब कर दो हन्याव करते हैं फिशो उसटी già है आपको यहां पर टॉन करना या फिर इसके अनदर वहिकल इंपर्मिशन में चाना है तो वेहिकल इंफरमेशन में भी आप ड्राइविंग एक्साइटमेंट का एक मोमेंट लगा सकते हो जहां पर जब भी आप गाड़ी रेस करते हो या फिर कुछ भी करते हो तो पार्किंग पर जैसे गाड़ी है और मैं रेस देता हूं तो आप देख सकते हो कि एनम टॉर्क औ और गाड़ी का ये पूरा स्टेटस बताती रहती है वेहिकल जन सर्राउंडिंग के बारे में अगर देखोगे तो सब कुछ सही है और ये एक टेस्ट चेक कर रही है कि आउटसाइट तेम्परेचर कैसा है और लो एंजिन तेम्परेचर कैसा है अभी एंजिन का तेम्परे और अगर मैं इसको नीचे से राइट साइट पर शिफ्ट करता हूं तो राइट साइट में आप देखोगे में मेन चली गई है नॉर्मल ड्राइविंग रोड और राइट पर इक दम करते हैं तो यी ग्रीन मोड में चली गया फूल ग्रीन सिस्टम हो गया है लाइट बी ग का अबरेज मिलता है डीजल वेहिकल में और यह हम बहुत बाइट कर चुके हैं अगर अच्छे से चलाओ तो अगर आप स्पोर्ट मोड में चलाओगे तो आपको 14 का ही आबरेज मिलेगा इसमें लेकिन 16-17 निकाल देती है गारी विच वेरी गुड और बहुत अच्छी फील ह है चलाने में चलाने के अगर बात करें तो चलाने में दो तीन चीज़े बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंट है फ्रम एनी अधर कार हम लोग जो ऑडी चलाते हैं और का स्टेरिंग एकदम मक्षन है एक उंडली से टर्न होता है बहुत ही जादा स्मूध है यह देखे तो इसका स्टेरिंग काफी जादा हार्ड है और काफी हार्ड तरीके से चलता है और बहुत ही जादा लगके यह कारी चलती है तो अगर आपने इटालियन जॉब देखी है तो इटालियन जॉब में आपको जो इस कारी की रणिंग है वो बहुत जादा स्ट्रॉंग है बहुत पर पूरा यू टॉन मार जाती है गाड़ी as compared to other cards जो actually बहुत मुश्यल होगी या फिर slide भी कर सकते हैं तो ये बहुत जादा stable तरके से जलती है तो भगाने में तो बहुत बहुत जादा मज़ाता है तो जितने लोगों ने भी तक enjoy किया मेरे साथ जितने मेरे friends बैठे हैं जो भी बैठे हैं और जब हमने गाड़ी हलकी सी तेज़ चलाई है around permissible limits में जहां पर भी चलाई है जब भी तो बहुत जादा enjoy किया लोगों ने indicators अगरा normal वो सारी चीज़े साही चलती है back wipers, front wipers, auto sensing wipers नहीं मिले हैं तो वो भी मेरे को एक कि bubbling आ जाती है BMW की tires में as compared to ordi बगरा में नहीं आती है तो bubbling मतलब छोटे-छोटे आपकी tires में bubble बन जाता है या फिर bounce नुक्सान point of view से यह लगा कि 2016 में already android auto और carplay आ चुका था हम लोग वो ले सकते थे लेकिन हमने उसको skip कर दिया क्यूंकि innovation सस्ती गाडियों में जादा हो गया था और जो महंगी गाडिया था यह जादा time ले रही थी innovate करने में तो इन गाडियों में नहीं आया था लेकिन और सस्ती गाडियों में आ चुका था for example अगर देखोगे i think 2016-17 में ब्रेजा में आ चुका था already लेकिन इसमें नहीं था और audi में भी नहीं था तो यह चीज़ आपको consider करने वाली है क्योंकि features बहुत ज्यादा matter करते हैं और अभी भी जब मैंने glanza लिया तो मेरेको actually glanza पे मेरा और normal Mini Cooper में Android CarPlay आपको मिलता है और countryman भी इसकी है एक बड़ा वाला version जो आप consider कर सकते हो अगर आप Mini Cooper के बारे में सोच रहे हो खरीदना सो यही चीज़े हैं जो मैं बताना चाहरा था अगर वीडियो पसंद आई हो तो like करें subscribe करें मेरे चैनल को क्योंकि इस तरह की मैं वीडियो बनाते रहता हूं अभी तक अगर आपने ग्लांजा की वीडियो नहीं देखिए तो आप वाली वीडियो देख सकते हैं कोई भी आपको doubts है इस वीडियो में तो mention करी comment section में जिससे कि मैं वो doubts help कर सकूँ और बता सकूँ airbags वगरा standard विलते ही है इस गाड़ी के अंदर जो भी यह सारी चीज़े हैं यह सब मैं बस एक explanation और idea लिए आपको वीडियो बता रहा था जिससे कि आपको एक बढ़िया overview मिल जाए मेरी Mini Cooper का and that's about it for this video thank you so much for watching अगर वीडियो पसंद आई हो तो like करें subscribe करें मेरे चानल को क्योंकि मैं बहुत सारी technology related videos भी बिनाते रहता हूं अगर वो नहीं देखा है तो वो भी देख लिए क्योंकि आपके लिए वो helpful हो सकती है रेगलर टाइम्स में और जैसे washing machine की maintenance आप उससे कर सकते हैं या फिर और भी कोई भी चीज़े जो मैं suggest करता हूं so thank you so much for watching bye bye Shubin from this YouTube channel see ya